सोसल मेडिया पर अभी खेसारी लाल काफी तेजी से वायरल है क्योंकि खेसारी लाल नेपाल आने वाला था ये स्टेज चो करने के लिए लेकिन वहापर नहीं पोच सके तो इनका कारण क्या था जो आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा आप ये वीडियो फूल देखे, खेसारिलाल खुद ही लाइब आके बताया गया है, कि उसे परसासर में उसे घेर के रखा था, कि नहीं जाने के लिए, क्योंकि अभी करोना काल था, और करोना में ये प्रोग्राम करवाने का इजादत नहीं दिया था, और ऐसे ही कुछ बात ह कि ये लोग जब मेरा कारिकरम की है, तो इन लोगों ने बताया ही नहीं कि टिकट्स हो है, टिकट्स हो का मुझे पता ही नहीं था, मैं जब यहाँ आया, जब इस सारे हंगामा हो गए होने के बाद मुझे पता चला कि टिकट्स हो था, और उसमें जंता की क्या गलती है, इत और आप कहा से बिलुन करते हो, नेपाल या इंडिया से आप नीचे कमिक्ट करें. नेपाल की जंता चैह कहीं की जंता भोली भाली होती है, उसको वे पता नहीं होता है भाई, वो अपने बेटा को प्यार करने है. अब मेरे बारे में क्या बोल रही ए जनता किसी के बारे में बोलेगी क्योंकि उसको हकिकत पता ही नहीं नहीं. तो टीकट्स हो के नाम पे इन लोगों ने मुझे भूकी नहीं ठिया था. और जब इनका पर्मिशन फेल हुआ, सरकार ने कोविड के हुज़े से पर्मिशन इनका रद किया, इनको मना किया कि आप कारिकरम नहीं कर सकते हैं। आप से कितना दिन पहले एग्रिमेंट हुआता है यहां पराने का। तो दो दिन पहले मैंने इनको वीडियो दिया था, तब तब इनको पता चल चुगा था, तब तक इनको पता चल चुगा था कि पर्मिशन रद है, पर शासन हमें यह कारिकरम नहीं करने देगी। उसके बावजूद भी इन लोगों ने मैं यहां तक आ गया, उसके बावजूद भी पूरे दिन टिकट काटते रहे, और मुझे पता ही नहीं कि टिकट काट रहे, और लोगों को इस सिर्फ गुमराह करते रहे, और उसमें नुक्सान यह हुआ कि चार एसकारपियो लोगों जला दिया, इसमें मैं पबलीक जनता को मैं विल्कुल दोस्त नहीं बहुँगा, क्योंकि इन लोगों ने गुम्राह जनता को भी किया और मुझे भी किया, आपको आपका कहना है कि जो भी हुआ, आएज़क के तरफ से, आएज़क हाँ, आएज़क अगर मुझे सुभधि बत गया जैसे निकलना चाहा पूरी परशासन पुरे होटल को घर लिया गए कि आप आप कारिकरम करने जाही नहीं सब्सक्राइब तो मैं परशासन को तोड़के तो नहीं जाओंगा ठोकि मैं आउट इंडिया हूं ये इंडिया तो को सब्सक्राइब और उसका जिम्दार के अगर नहीं जा सकते और मैं अभी कप्ड़ा पहनी के बैठा हूं सुब्बा से अभी खाना तक मैंने नहीं खाया कि कितने लोकों को problem होई होगी मेरे जितने भी बंदे वहां थे कोई ऐसाद भी नहीं था जिसको चोट नहीं लगी है सबको चोट लगी है क्योंकि पुबली को कहीं न कहीं कि सारी लाल यादो चाहिए था और मैं उसी के लिए आया वी था इसमें मेरी कोई घलती आयोजग ने एक सब्स अभी तक जो मैन आयोजग हैं अभी तक मिलने नहीं आया मैंरे से क्या नम हुंका उसके सारवन जी सारवन जी अभी तक मिलने तक कि नहीं है हम लोग सारेव अभी तक खाना टक नहीं खायें शौह सब लोग नास्ता करके और कर लिए ले जा रहाए थे हुँ और जनता आब जनता के नजर में यह चीज़े लग रही है कि मैं आया नहीं अभी आप देखी रहे हैं यहां पे हैं यह भी है हमारे परशासन यहां कि का हूँ तो मैं अपने जीवन में 24 घंट अवर करने वाला इंसान हूँ लेकिं कहीं न कहीं ये करेकरता लोगों ने जनता को भी बैकूप बनाया और मुझे भी बैकूप बनाया आज कम से कम डेर करोड का नुक्षान हुआ सिर्फ के सारी लालयादों के चार इसकारपियों को जला दिया गया इसमें दोस जनता को मैं कैसे दे सकता हूँ इसमें दोस तैन का है हमारे सारे इस्टुमेंट तोड़ दिये गए हमारे लड़कियों को चोड़ पहुची तो इसमें दोस ना उन जनता का है और ना ही हमारा है देखा से और नहीं यहां के परशासन का है नहीं सरकार का है जब सरकार आपको पहले पोविड के उज़से मना कर दिया तो एक कारिकरम आपको पहले ही रद कर देना चाहिए जब दो दिन पहले ही आपकी परमिशन रद की जगे तो आपको पहले जनता को बता देना चाहिए कि या मुझे ही बोलते कि बाई एक बार लाइब आकर वोल दीजिए ये कारी करब केंसिल हो गया